studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि अभी तक आपने PLI scheme, that is production linked incentive schemes के बारे में तो काफी सुन लिया होगा कि सरकार ने अलग-अलग सेक्टर्स में बहुत सारे पीएलआई स्कीम्स को लॉन्च किया है, जिससे यहां पर जो मैन्युफैक्चरिंग है भारत में बढ़ाई जाए। लेकिन इसके सक्सेस के बारे में अभी तक हमने बहुत कुछ नहीं जाना है बियॉन्ड मोबाइल फोन्स, क्योंकि मोबाइल फोन्स को लेकर काफी कुछ कहा गया। देखिए, उसको लेकर क्रिटिसिज्म भी है कि यहाँ पर असेंबलिंग की जाती है और उसको एक तरह से मैन्युफैक्चरिंग दिखाया जाता है। खैर, यहां पर आज हम बात करेंगे telecom PLI के बारे में, दैट इज टेलीकॉम से रिलेटेड जो Production Linked Incentive scheme है। अब देखिए, इसको मोबाइल फोन से कंफ्यूज मत कर लेना, इसमें बाकी अलग चीजें आती हैं, वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। वैसे मैं आपको बता दूं, 2021 में ये telecom PLI लॉन्च किया गया था और उसमें बहुत सारी रुकावटें आई थी, प्रॉब्लम्स आई थी, जो मैं आपसे वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन फाइनली इसका जो रिजल्ट है वो सामने आ रहा है। ये आप देख सकते हो, जो minister of state for communication है देवू सिंह चौहान, उनके द्वारा बताया गया है कि telecom PLI garners rupees two thousand seven twenty five crore investment. मैं ये सिर्फ इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूं। यूज, यूज क्या होता है ना, जैसे मान लीजिए अगर कोई कंपनी 100 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रही है तो इससे बहुत सारे प्रोडक्ट निकलते हैं जिसकी वैल्यू बहुत ज्यादा हो सकती है, 5000 करोड़, 10,000 करोड़। आपको इन्वेस्टमेंट नॉर्मल करना है तो उसके हिसाब से चीजें बढ़ती रहती हैं। तो एक्सपोर्ट भी बढ़ा है, नए जॉब्स भी क्रिएट हुए हैं, वो सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमारा न्यू ईयर सेल स्टार्ट हो चुका है, जिसके तहत आपको कोई भी बैच लेना हो studyiq पर, जैसे कि हमारा जो फाउंडेशन बैच है UPSC का, जिसके अंदर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, जी हाँ, जितने भी स्टेजेस होते हैं सारी तैयारी आपको कराई जाती है। तो इसके अंदर मैं आपको बता दूं, जो मेंटरशिप है, पर्सनल मेंटर है, वो अलॉट किया जाता है, टेस्ट सीरीज होता है, मतलब जो भी आपको रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ मिलेगा। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE। मतलब कि चाहे आपको प्रीलिम्स क्रैक करने वाला बैच हो एस आई पी प्लस, या फिर आपको C S I R, I B, कोई भी बैच चाहिए, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, जैसा मैं आपको बता रहा था, Devu Singh Chauhan, minister of state for communication, अभी जो रिसेंटली विंटर सेशन गया है पार्लियामेंट का, उसमें उन्होंने बताया कि गवर्नमेंट ने रिसीव किया है लगभग 2725 करोड़ इन्वेस्टमेंट टिल अक्टूबर 2023। देखो क्या होता है ना, जो पीएलआई स्कीम्स होता है इसके अंदर जो कंपनीज हैं उसको उनको कमिट करना होता है कि आप इतना इन्वेस्टमेंट करने वाले हो, आप इतना यहां पर प्रोडक्शन करने वाले हो, आप इतना एक्सपोर्ट का टारगेट रखने वाले हो, आप इतना नए जॉब्स क्रिएट करेंगे। तो यहां पर अभी तक बताया जा रहा है कि ये जो स्कीम लागू किया गया था, जब से लागू किया गया है, तो अक्टूबर 2023 तक लगभग 2725 करोड़ का इन्वेस्टमेंट टेलीकॉम के अंदर यहां पर आया है Out of total 4000 crore. मतलब कि यहां पर जो टारगेट रखा गया है कि टोटल इन्वेस्टमेंट कितना होगा वो है आपका 4000 करोड़ के आसपास, और उसमें से ऑलरेडी 2700 करोड़ रुपए जो है इन्वेस्ट हो चुके हैं। और ये किसने किया है? यहां पर 42 कंपनीज जो कि सरकार ने सेलेक्ट किया था कि आप क्या होता है कि बहुत सारे जो कंपनीज हैं वो अप्लाई करते हैं कि हम भी इस PLI scheme के अंदर शामिल होना चाहते हैं, तो सरकार ने लगभग 42 कंपनीज को सेलेक्ट किया था और बाकी को रिजेक्ट कर दिया था और उनको इसके अंदर शामिल करके बोला था कि हम आपको इंसेंटिव प्रोवाइड करेंगे। वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज सामने आया है कि 27 करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट हुआ है देश के अंदर, इसकी वजह से 8,800 करोड़ का जो प्रोडक्ट्स हैं टेलीकॉम से रिलेटेड वो हमने एक्सपोर्ट किया है, दूसरे देश भेजा है। और इसके साथ साथ 15,500 नए जॉब्स, जी हां नए नौकरियां क्रिएट हुई हैं टिल एंड ऑफ अक्टूबर 2023। और यहां पर आप देख सकते हो ये जो PLI scheme है जो कि लॉन्च किया गया था 2021 में, जून के महीने में 2021 में, बहुत छोटे समय में यहां पर उसने यहां पर जो रिजल्ट है वो दिखाना स्टार्ट कर दिया है, ऐसा मिनिस्टर का कहना था। खैर अब सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि जब हम Telecom PLI की बात कर रहे हैं तो क्या है इसका मतलब। देखो यहां पर जब सरकार ने अप्रूव किया था तो इसके अंदर जो टेलीकॉम इक्विपमेंट का मैन्युफैक्चर है हम उसकी बात करते हैं। जैसे कि मान लो आप मोबाइल फोन को इंक्लूड मत करना, उसके लिए अलग PLI scheme चल रहा है, वो एक अलग है। लेकिन यहां पर जैसे मान लो 4G हो गया, 5G हो गया, उन सबको चलाने के लिए बहुत सारे जो इक्विपमेंट्स हैं उसकी आवश्यकता पड़ती है। जैसे वायरलेस इक्विपमेंट हो गया, यहाँ पर 4G 5G next generation radio access network वाला इक्विपमेंट हो गया, यहाँ पर जो कोर ट्रांसमिशन इक्विपमेंट हो गया। इसके जैसे कि बहुत सिंपल मैं आपको एग्जांपल बताऊं, मॉडम आपके घरों में लगा होगा, वाईफाई जिससे आप यूज करते हो मॉडम जो है, तो वो भी इसके अंदर आता है। तो ये सारी चीजें जो हम पहले चाइना से मंगाया करते थे उसको वहां से ना मंगाकर हम भारत के अंदर ही इसको मैन्युफैक्चर करें और यहीं पर इसका इस्तेमाल किया जाए और साथ ही साथ हम एक्सपोर्ट करें, यही है आपका Telecom PLI. अब इसको लॉन्च कब किया गया और इसमें चेंजेस क्या किए गए, प्रॉब्लम क्या थी, वो मैं आपको बता देता हूं। देखो 2021 जून में लॉन्च किया गया था, लगभग दो साल पहले जैसा मैंने आपको बताया गया। और इसके लिए सरकार ने 12,000 करोड़ रुपए जो है वो आउटले निकाला था। मतलब कि यहां पर जो सरकार इंसेंटिव देगी वो लगभग 12,000 करोड़ के आसपास का होगा। लेकिन क्या हुआ, इसमें दिक्कतें आने लग गई। एक तो 2021 में जब लॉन्च किया गया था, आपको याद है कोविड का दौर था, उसमें कंपनीज को प्रॉब्लम हो रही थी। फिर इसके साथ साथ यहां पर जो कंपनीज है वो इंसेंटिव से खुश नहीं थी। मतलब जो सरकार ने वादा किया था कि अगर मान लो आप 100 रुपए यहां पर प्रोडक्शन करोगे किसी चीज का तो हम आपको 3 रुपए का इंसेंटिव देंगे सौ हर 100 रुपए पे। तो कहीं ना कहीं इस तरह से कंपनीज खुश नहीं थी, उनको थोड़ा सा ज्यादा इंसेंटिव चाहिए था। और इसीलिए फाइनली अप्रैल 2022 में जो Telecom PLI है इसके अंदर अमेंडमेंट किया सरकार ने और 1% एक्स्ट्रा इंसेंटिव, मतलब जो ऑलरेडी इंसेंटिव मिल रहा था वो तो है ही है, प्लस 1% एक्स्ट्रा इंसेंटिव देने का निर्णय ले लिया। और इसके लिए सरकार ने 12,000 करोड़ का जो आउटले रखा था उसमें से 4,000 करोड़ रुपए स्पेशली इसी के लिए रख दिया था। इसके साथ साथ आप देख सकते हो यहां पर जो टोटल जो पीरियड था 5 साल का, Telecom PLI का, इसको एक साल और एक्सटेंड कर दिया गया था, क्योंकि मैंने आपको बताया ना 2021 में कोविड का समय चल रहा था, तो जो कंपनीज को टारगेट अचीव करना था वो टारगेट अचीव नहीं कर पाए थे और उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि प्लीज आप एक साल का और एक्सटेंशन दे दीजिए, और इसके लिए सरकार ने एक और साल यहां पर बढ़ा दिया है। इसके अलावा आप देख सकते हो जैसा मैंने आपको बोला 42 कंपनी सेलेक्ट किए गए थे, जिसमें से सब देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इसमें से जो एमएसएमई है वो उनकी संख्या 28 के आसपास है। मतलब आपको समझ में आ रहा है कि जो हम सप्लाई चेन की बात कर रहे हैं ना टेलीकॉम इंडस्ट्री के अंदर, तो उसमें कहीं ना कहीं एमएसएमई का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज। तो इतनी सारी कंपनीज को सेलेक्ट किया गया था। अब क्वेश्चन ये है कि आखिरकार टोटल इंसेंटिव सरकार कितना दे रही है। देखो यहां पर चार परसेंट से सात परसेंट, फोर परसेंट से सेवन परसेंट अलग अलग कैटेगरीज के लिए, मैंने बताया मॉडम हो गया, अलग अलग तरह के टेलीकॉम इक्विपमेंट्स होते हैं, तो डिपेंड करता है कौन सा, किसी पे फोर परसेंट का इंसेंटिव, किसी पर फाइव परसेंट का। अब इंसेंटिव का मतलब क्या है, मान लो जैसे मैंने आपको बोला सौ रुपए का, का जो प्रोडक्ट है वो आपका बन रहा है भारत के अंदर, तो उस सौ रुपए पे चार रुपए से लेकर सात रुपए तक जो है सरकार इंसेंटिव दे रही है। और साथ ही साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज, जो एमएसएमई है, जो twenty eight micro small medium enterprise है जिनको सेलेक्ट किया गया है, उनको सरकार और एक्स्ट्रा एक परसेंट इंसेंटिव दे रही है बाकी कंपनी से। मतलब जो बड़ी कंपनीज है उनके मुकाबले छोटी कंपनीज को और एक परसेंट जो हायर इंसेंटिव है वो पहले तीन साल के लिए दिया जा रहा है। और इसीलिए कहीं ना कहीं यहां पर जो टेलीकॉम प्रोडक्ट्स हैं वो भारत में बने हैं और उसको एक्सपोर्ट भी किया गया है। वैसे मैं आपको बता दूं, जब भी कोई स्कीम सक्सेस होता है तो ऐसा नहीं है कि उस मतलब सिर्फ उस स्कीम की वजह से वो सक्सेस होता है। मतलब किसी भी सेक्टर में जब इस तरह की चीजें होती हैं, यहां पर सरकार को और भी बाकी स्टेप्स लेने पड़ते हैं। जैसे कि मान लो अगर मैं कह रहा हूं कि सरकार ये इंसेंटिव दे रही है, लेकिन सरकार कितना भी इंसेंटिव दे दे, अगर सस्ता टेलीकॉम प्रोडक्ट अगर चाइना से आएगा तो क्या कोई कि मतलब जैसे कि मान लो अगर पहले हमारे देश में अगर कोई प्रोडक्ट बन रहा था उसका कॉस्ट दो सौ रुपये था, लेकिन सरकार ने इंसेंटिव दे दिया, इंसेंटिव देने की वजह से मान लो उसका कॉस्ट डेढ़ सौ रुपये तक आ गया, लेकिन चाइना से जो प्रोडक्ट आ रहा है वो अभी भी सत्तर रुपये का मिल रहा है, तो क्या आपको लगता है कोई डेढ़ सौ का भी खरीदेगा, भले ही सरकार ने इंसेंटिव दिया है? नहीं। इसी की वजह से सरकार ने क्या कि और भी कई स्टेप्स लिए, जैसे कि जो इंपोर्ट कराते थे टेलीकॉम गियर, उसके ऊपर काफी ज्यादा कस्टम ड्यूटी सरकार लगाने लग गई, उसको एक तरह से रोकने लग गई कि चाइना और बाकी देशों से इस तरह के प्रोडक्ट भारत में इजीली एंटर ना करें। और कहीं ना कहीं इसी की वजह से जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको यहाँ पर काफी ज्यादा एक तरह से प्रोत्साहन मिला। और चाहे राउटर्स की बात करिए, मॉडर्न की बात करिए, सेट टॉप बॉक्स हो गया जो हम टीवी वगैरह में देखते हैं, तो उन सब चीजों में तेजी से प्रोडक्शन भारत में होने लग गया। इसके साथ साथ यहां पर सरकार ने एक और चीज किया, फाइव जी को बढ़ाने के लिए। फाइव जी का जो फिक्स्ड वायरलेस एक्सेस इक्विपमेंट होता है जो कंपनीज इस्तेमाल करती हैं, जो कि देखो क्या होता है ना कि फाइव जी में बहुत सारे टावर्स की, छोटे-छोटे टावर्स की आवश्यकता है, मतलब जगह-जगह पर बहुत कम दूरी पर लगाना पड़ता है, तब आपको अच्छी स्पीड मिलेगी यहाँ पर फाइव जी की। तो इसके लिए यहाँ पर ये जो इक्विपमेंट लगाना है उसमें सरकार ने कहा है कि अगर आप उसको भारत में बनाते हो तो हम और आपको बेनिफिट्स देंगे। तो अगर आप ये बना रहे हो तो आप अपना बेनिफिट क्लेम कर सकते हैं। और इसीलिए रिलायंस जियो हो गया, भारती एयरटेल हो गया, जो फाइव जी की तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं, उन्होंने यहाँ पर इसका और बेनिफिट उठाया और ये सारी चीजें भारत में बनने लग गई हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पर फाइनली है कि टोटल टारगेट कितना है, जो Telecom PLI की हम बात करें, टोटल टारगेट कितना है, अचीव क्या हुआ वो हम देख लेते हैं। देखो यहां पर जो टोटल, अ, जो, जो प्रोडक्शन की बात करें, जो सेल्स होगा ना, मतलब जो फाइनली यहां पर सेल किया जाएगा टोटल प्रोडक्ट जो उसको कॉस्ट होगा, वो यहां पर टारगेट रखा गया है दो लाख सैंतीस हजार करोड़ का, 2.37 लाख करोड़ ये आपका टारगेट रखा गया है कि इतना प्रोडक्शन करेंगे ये कंपनीज, 42 कंपनीज मिलकर, जिसमें से मैं आपको बता दूं अक्टूबर एंड तक 38,999, मतलब लगभग लगभग चालीस हजार करोड़ के आसपास का टारगेट मीट हो चुका है, लेकिन अभी भी लगभग 2 लाख करोड़ का टारगेट अचीव करना बाकी है। फिर इसके साथ साथ यहां पर अगर हम नए जॉब्स की बात करें तो सरकार का टारगेट था कि लगभग 45,000 नई नौकरियां यहां पर क्रिएट होने वाली हैं, जिसमें से 15,500 ऑलरेडी क्रिएट हो चुकी हैं और भी नई नौकरियां बनना बाकी हैं। तो फाइनली कंक्लूजन देखो, जो रविशंकर प्रसाद अभी तो नहीं है, लेकिन कहने का मतलब अभी वो कम्युनिकेशन मिनिस्टर नहीं है, लेकिन जब ये स्कीम लॉन्च किया गया था तब रविशंकर प्रसाद जी कम्युनिकेशन मिनिस्टर थे। तो उस समय उन्होंने कहा था कि the government was positioning India as a global hub for manufacturing, और यहां पर हम एक बेटर एनवायरनमेंट देना चाहते हैं अपने कंपनीज को ताकि वो उनको ईज ऑफ डूइंग बिजनेस मिल सके और इस तरह की चीजें भारत में ही मैन्युफैक्चर हों। तो इस, इस पर आपका क्या मानना है, क्या सोचना है, मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो, इन दो स्टेटमेंट यहां पर लिखा हुआ है PLI scheme से रिलेटेड, इसको ध्यान से पढ़िएगा, बहुत कंफ्यूजिंग हो सकता है बट इसको ध्यान से पढ़िए, बताइए क्या आंसर होगा इसका। राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो, just use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।